आप सभी को मेरा सादर नमस्कार। लगभग सौ दिन के एक लंबे ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel let's study with Vandana Agarwal में स्वागत है। साथियों, दिल से माफ़ी चाहूँगी कि इतने दिनों आपके लिए कोई वीडियो प्रस्तुत नहीं कर कर सकी, लेकिन अब इस नव वर्ष में फिर से इस अभियान की शुरुआत की है और आपसे यही उम्मीद रखूँगी कि आप अपने पहले जैसा प्यार और साथ मेरे साथ बनाए रखेंगे। तो आइए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। आज का वीडियो है हंड्रेड डेज़ का reading campaign के संचालन के संबंध में, जो कि संचालित किया जाएगा परिषदीय और कस्तूरबा विद्यालयों में। तो इस हंड्रेड डेज़ के reading campaign में क्या-क्या करना होगा और किस तरीके से इस प्रोग्राम का संचालन होगा, आज की वीडियो में हम इसी के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे और देखेंगे महानिदेशक का आदेश भी। तो ये देखिए, महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय का ये आदेश है जो तीन जनवरी को जारी हुआ है और ये सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों के को संबोधित है। परिषदीय एवं कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों में हंड्रेड डेज का reading campaign. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मिशन प्रेरणा की जगह अब निपुण भारत मिशन का शुभारंभ किया गया है। तो निपुण भारत मिशन का जो उद्देश्य है वो है वर्ष 2026-27 तक प्राथमिक कक्षाओं में सार्वभौमिक मूलभूत साक्षरता और संख्या ज्ञान प्राप्त करने और कक्षा तीन तक के सभी बच्चों में पढ़ने लिखने और संख्या ज्ञान में ग्रेड स्तर की अपेक्षित योग्यता प्राप्त करना, ये है लक्ष्य। तो देखिए साथियों, ये हंड्रेड डेज का जो reading campaign है, इसका जो उद्देश्य है वो है प्रत्येक बच्चा पढ़ना सीखे और तत्पश्चात सीखने के लिए पढ़ सके। तो इसमें पठन <coughs> सॉरी अभियान की जो आवश्यकता है, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि स्कूल में आने से पहले ही बच्चों के अंदर पढ़ने लिखने की समझ विकसित हो जाती है। वो बिस्कुट, टॉफ़ी, सड़क के किनारे पोस्टर, विज्ञापन, घर पर अखबार, कहानी की किताबें, पत्र इत्यादि को पढ़ना या उसको देखकर समझना स्टार्ट कर देते हैं। तो उसी के लिए है ये कि बच्चों में पढ़ने की आदत कैसे विकसित करें। सबसे पहले विभिन्न प्रकार की आकर्षक चित्रों से युक्त सरल और मनमोहक कहानी की किताबों की उपलब्धता और बच्चों तक उनकी पहुंच सुनिश्चित करना। विद्यालय में पढ़ने के लिए बच्चों को नियमित आधार एवं समय, सहज वातावरण उपलब्ध कराना। और गतिविधि क्या क्या करानी, जैसे जोर से पढ़ना, साथ साथ पढ़ना, उनके द्वारा पढ़ी गई पुस्तकों पर चर्चा, भूमिका निभाना, शब्द खेल आदि का आयोजन करना। ये कुछ ऐसी गतिविधि हैं जिनके द्वारा आप बच्चों में पढ़ने की आदत को विकसित कर सकते हैं। अब देखिए, इसमें जो समूह है वो तीन बनाए गए हैं। समूह एक है बाल वाटिका से कक्षा दो तक, समूह दो है कक्षा तीन से कक्षा पाँच तक और समूह तीन है कक्षा छः से कक्षा आठ तक। तो ये प्रोग्राम जनवरी से प्रारंभ होकर सौ दिनों तक, यानी कि लगभग फोर्टीन वीक तक चलेगा। जनवरी से स्टार्ट होने का मतलब है कि जैसे ही ये विंटर वेकेशन खत्म होगा तो आप समझिए कि पंद्रह जनवरी से इस प्रोग्राम को स्टार्ट कर दिया जाना है। अब इसके लिए क्या क्या रणनीति बनाई गई है? सबसे पहले तो इसमें माता पिता समुदाय और शैक्षिक प्रशासकों सहित सभी हितधारकों की भागीदारी सुनिश्चित करनी है, वो चाहे विद्यालय स्तर पर हो, जनपद, ब्लॉक या पंचायत स्तर पर हो। चौदह सप्ताह तक ये कार्यक्रम जारी रहेगा, जिसके लिए प्रति सप्ताह निर्धारित गतिविधियाँ क्रियान्वित की जानी हैं। इस अभियान के अंतर्गत गतिविधियों का एक साप्ताहिक कैलेंडर भी तैयार किया गया है, जिसे बच्चों के शिक्षकों माता पिता साथियों और भाई बहनों के साथ पूरा किया जाना है। अभियान को प्रभावी बनाने के लिए प्रति सप्ताह जो निर्धारित गतिविधियाँ हैं वो बच्चों के साथ की जाएं, जिससे कि बच्चे उन गतिविधियों को दोहरा सकें और इसे समझकर अपने साथियों और भाई बहनों के साथ स्वतंत्र रूप से क्रियान्वित करने में सक्षम हो सकें। इसके लिए प्रेरणा साथी द्वारा जो अभियान चलाया गया था उनका भी सहयोग लिया जा सकता है। जो प्रेरणा साथी हैं वो बच्चों को घर पर ही पठन सामग्री उपलब्ध कराकर अपना सहयोग प्रदान कर सकते हैं। इसके अलावा 22 फरवरी 2022 को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के रूप में मनाया जाएगा और जिसमें पूरे देश में कहानी पढ़ो अपनी भाषा में, ये एक प्रतियोगिता होगी जिसका आयोजन किया जाएगा। अब देखिए इसके लिए संसाधनों की उपलब्धता में क्या क्या है। राज्य द्वारा विद्यालय स्तर पर उपलब्ध कराई गई पुस्तकालय हेतु पुस्तकें, सहज पुस्तिकाएं, पाठ्य पुस्तकें, प्रिंट रिच सामग्री और स्थानीय भाषा में उपलब्ध कहानियाँ, ये सारी चीज़ें विद्यालय स्तर पर उपलब्ध कराई जा चुकी हैं। दीक्षा पोर्टल, प्रेरणा पोर्टल और एस सी आर टी की वेबसाइट्स पर उपलब्ध विभिन्न संसाधन।